आज बनेगी सर्दियों की बहुत ही स्पेशल रेसिपी। आज हम बनाएंगे बहुत ही परफेक्ट मेजरमेंट के साथ gajar gobhi shalgam ka khattamithaachaar। आप इस वीडियो को एंड तक देखें, अगर आप भी बिल्कुल इसी तरह achaar बनाएंगे तो आपका achaar भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और ऐसी ही और रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे चैनल को subscribe करें। आधा किलो गाजर ले रही हूँ, आधा किलो ही शलगम है और एक किलो गोभी है। थोड़े मोटे मोटे पीसेस में मैंने इनको कट कर लिया है और इसको अच्छे से धो लेंगे। अब मैंने साथ ही एक कढ़ाई में पानी को उबलने के लिए रख दिया है। इतना पानी उबालें कि सारी सब्जियां अच्छे से इसमें डूब जाएं। जब एक उबाल आ जाएगा पानी में तो हम सारी सब्जियां इसमें डाल देंगे और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। एक डेढ़ चम्मच के करीब नमक इसमें डाल दें और फिर से जब इसमें एक उबाल आएगा तो फ्लेम को बंद कर देंगे। इन सब्जियों को हम बहुत ज़्यादा नहीं उबालेंगे। अब मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है। अब इसको मैं ढक दूंगी चार पाँच मिनट के लिए। चार पाँच मिनट बाद इसका पानी हम अलग कर लेंगे और इसको धूप में तीन चार घंटे के लिए सुखा लेंगे। अगर धूप नहीं है तो आप पंखे के नीचे भी रख सकते हैं चार पाँच घंटे के लिए। अब मैं ले रही हूँ एक कप जिंजर गार्लिक पेस्ट, एक कप गुड़ ले रही हूँ, दो बड़े चम्मच ले रही हूँ नमक, डेढ़ चम्मच ले रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे इसका बहुत अच्छा कलर बन जाएगा। अब एक चम्मच ले रही हूँ राई, जिसको मैंने दरदरा पीस लिया है, आधा कप सिरका ले रही हूँ। कुछ खड़े मसाले लेंगे, दो बड़ी इलायची, सात आठ लौंग, एक चम्मच जीरा और कुछ काली मिर्च के दाने। अब एक कढ़ाई में इन खड़े मसालों को डालेंगे और लो फ्लेम पर अच्छी तरह भूनेंगे। ज़्यादा कलर चेंज नहीं करेंगे, अच्छी सी खुशबू आ जाएगी तो इसको हम ठंडा करके दरदरा पीस लेंगे। उसी कढ़ाई में एक कप सरसों का तेल डाल रही हूँ। सरसों के तेल से ही ये achaar बहुत टेस्टी बनेगा। जब तेल अच्छा गर्म हो जाएगा और धुआं उठना लग जाएगा तो फ्लेम को बंद कर देंगे। फिर इसमें लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और फिर से फ्लेम ऑन कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर इनको अच्छी तरह भून लेंगे। साथ साथ इसको चलाते जाएं, नहीं तो अदरक नीचे चिपकने लग जाता है। इसको हल्का गोल्डन ब्राउन कर लें। जब तक ये गोल्डन ब्राउन हो रहा है, साथ ही एक पैन में मैंने सिरका डाल दिया है और गुड़ डाल दिया है। इसको लो फ्लेम पर अच्छी तरह पिघला लेंगे। गुड़ और सिरका को अच्छे से पकाएं, नहीं तो achaar ख़राब हो जाएगा। अदरक लहसुन का पेस्ट भी अच्छा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इसको मिक्स कर लेंगे।
साथ ही इसमें नमक डाल देंगे। achaar में नमक थोड़ा तेज़ ही रखें, क्योंकि बाद में नमक थोड़ा कम लगने लग जाता है। अब इसमें पिसा हुआ मसाला डाल देंगे और इसे भी मिक्स कर देंगे। अब इसमें थोड़ी सी मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ, मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। और पिसी हुई राई डाल देंगे। अब फ्लेम को बंद कर देंगे और सारी सब्ज़ी इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। सब्जियों में मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, नहीं तो achaar बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। आप ये achaar किस तरह बनाते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। अब ये गुड़ भी पिघल चुका है, इसे थोड़ा सा ठंडा करें और फिर सब्ज़ी में मिक्स कर दें। अगर आप मेरी ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो ऐसी ही और रेसिपीज़ देखने के लिए मेरे पेज को फॉलो करें और लाइक भी करें। और अगर आपने मेरे यूट्यूब चैनल को अभी तक subscribe नहीं करा तो इसे subscribe कर दें। ये देखिए, बिल्कुल मार्केट जैसा achaar बनकर रेडी हुआ है। अगर आप भी बिल्कुल इसी तरह achaar बनाएंगे तो आपका achaar भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।